Get ready to fight! Get ready to fight! Get ready to fight!
Hello friends, finally इस हफ्ते इंडियन Box Office पर 2020 की much awaited action flick Baaghi 3 को रिलीज कर दिया गया है, जिसके लीड में दोस्तों आपको बॉलीवुड के उभरते हुए सुपरस्टार Tiger Shroff, श्रद्धा कपूर और रितेश देशमुख नजर आए हैं। अहमद खान के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों ये फिल्म इंडियन Box Office पर इस हफ्ते लगभग 4400 स्क्रीन पर रिलीज हुई है, जो कि Tiger Shroff के कैरियर में अब तक रिलीज हुई सबसे बड़ी फिल्म है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इस फिल्म का तीन दिनों का Box Office Collection और इस फिल्म के साथ हम लोग बात करने वाले हैं सुपरस्टार Ajay Devgn की फिल्म Tanhaji के अभी तक के टोटल Box Office Collection के बारे में, जिसे कि आज इंडियन Box Office पर नौ हफ्ते पूरे हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि इन दोनों ही फिल्मों में आज किस फिल्म की ऑक्यूपेंसी ज्यादा अच्छी रही। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं फिल्म Baaghi 3 के Box Office Collection के बारे में, जिसे कि इस हफ्ते इंडियन Box Office पर रिलीज कर दिया गया। दोस्तों Baaghi 3 2020 की एक मच अवेटेड फिल्म थी, जिसमें आपको शानदार एक्शन और धमाकेदार स्टोरी देखने को मिली थी। दोस्तों बता दे चले आपको कि Tiger Shroff की इस फिल्म को इंडियन Box Office पर लगभग 4400 स्क्रीन्स मिली, वहीं ओवरसीज में इस फिल्म को मिली लगभग 1100 स्क्रीन्स। इस तरह से यह film world wide box office पर 5500 स्क्रीन्स पर लगने वाली 2020 की सबसे बड़ी फिल्म बनी। अब अगर बात की जाए इस फिल्म के Box Office Collection के बारे में, तो दोस्तों ऑडियंस की तरफ से मिले हुए मिक्स रिव्यूज के बाद और क्रिटिक्स की तरफ से मिली हुई मिक्स रेटिंग्स के बाद इस फिल्म ने अपने पहले दिन 17 करोड़ 50 लाख रुपए की शानदार ओपनिंग ली, जो कि 2020 की सभी फिल्मों से ज्यादा थी और Tanhaji का रिकॉर्ड इस फिल्म ने अपने पहले दिन तो तोड़ दिया। हालांकि दोस्तों इस फिल्म को इंडियन Box Office पर कोरोना वायरस के डर से काफी नुकसान हो रहा है। वहीं दोस्तों इस फिल्म का जो सेकंड डे का कलेक्शंस था उसमें भी काफी कमी देखी गई। अगर बात करें यहाँ पर हम लोग इस फिल्म के सेकंड डे के Box Office की, तो दोस्तों जहां यह फिल्म अपने पहले दिन 25 से 30 परसेंट की मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी पर ओपन हुई थी, वहीं अपने दूसरे दिन यह फिल्म लगभग 22 से 25 परसेंट की ऑक्यूपेंसी पर ही ओपन हुई। इस तरह से दोस्तों इस फिल्म की जो सेकेंड डे की ऑक्यूपेंसी थी उसमें थोड़ी गिरावट देखी गई। वहीं दोस्तों इस फिल्म ने आफ्टरनून में और नाइट शो में भी कोई ज्यादा ग्रोथ नहीं दिखाई। यही वजह रही दोस्तों कि यह फिल्म अपने सेकंड डे में इंडियन Box Office पर अपने फर्स्ट डे से कम कमा पाई और कमाए हैं लगभग 16 करोड़ रुपए। इस तरह से दोस्तों इस फिल्म का दो दिनों का जो टोटल कलेक्शन है वो हो जाता है 33 करोड़ 50 लाख रुपए का। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग वर्ल्ड वाइड Box Office की, तो दोस्तों पहले दिन इस फिल्म ने ओवरसीज मार्केट में काफी धमाकेदार ओपनिंग ली और कमाए लगभग साढ़े सात करोड़ रुपए। वहीं अपने दूसरे दिन दोस्तों इस फिल्म ने कमाए लगभग साढ़े छह करोड़ रुपए। इस तरह से दोस्तों इस फिल्म का ओवरसीज से दो दिनों का टोटल कलेक्शन हो जाता है लगभग चौदह करोड़ रुपए का।
World wide box office पर दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती दो ही दिनों में लगभग बावन करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली। इस तरह से दोस्तों ये फिल्म इंडियन Box Office पर एक सुपरहिट ट्रेंड कर रही है। वहीं अगर बात करें दोस्तों इस फिल्म के हम लोग तीसरे दिन के Box Office कलेक्शंस के बारे में, तो दोस्तों आज भी इस फिल्म के कलेक्शंस पर कोरोना इफेक्ट देखा जा रहा है, जिस वजह से दोस्तों आज की इस फिल्म की जो मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी है वो रही है 25 से 30 परसेंट की। आफ्टरनून ऑक्यूपेंसी दोस्तों इस फिल्म की दिखा रही है 28 से 35 परसेंट की। वहीं दोस्तों इवनिंग में इस फिल्म की जो एडवांस ऑक्यूपेंसी है वो दिखा रही है 15 से 18 परसेंट की। यानी कि दोस्तों आज के भी इस फिल्म के जो कलेक्शंस है वो अपने पहले ही दिन की तरह दिख रहे हैं और ये फिल्म आज अपने तीसरे दिन इंडियन Box Office पर लगभग 18 से 19 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। इस तरह से इस फिल्म का जो तीन दिनों का वीकेंड कलेक्शन है वो हो चुका होगा लगभग 50 करोड़ रुपए का। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग वर्ल्ड वाइड Box Office की, तो दोस्तों वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म अपने शुरुआती तीन दिनों में लगभग बहत्तर करोड़ से ज्यादा की कमाई करके एक सुपरहिट ट्रेंड कर रही होगी। दोस्तों बता दें आपको कि इस फिल्म का बजट है लगभग 100 करोड़ रुपए और इस फिल्म को इंडियन Box Office पर हिट होने के लिए 120 करोड़ रुपए कमाने होंगे। तो आपको क्या लगता है दोस्तों इस फिल्म का जो लाइफ टाइम होगा वो कितना होगा? अब बात की जाए दोस्तों यहाँ पर पिछले नौ हफ्तों से धमाकेदार कमाई कर रही फिल्म Tanhaji के Box Office कलेक्शंस के बारे में, जिसे कि Box Office पर ये नाइन्थ संडे है। बताते चले दोस्तों आपको कि सुपरस्टार Ajay Devgn, सैफ अली खान और काजोल स्टारर इस फिल्म को इंडियन Box Office पर 10 जनवरी को रिलीज किया गया था, जिसे कि लगभग 3880 स्क्रीन मिली थी। बता दें दोस्तों आपको कि इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी शानदार रिव्यूज मिले थे, वहीं क्रिटिक्स ने भी इस फिल्म को काफी शानदार रेटिंग्स दी थी। ये फिल्म दोस्तों 2020 की अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है, जिसे कि अपने पहले ही दिन लगभग 15 करोड़ 10 लाख रुपए की शानदार ओपनिंग लगी। हालांकि दोस्तों इस फिल्म का क्लेश दीपिका पादुकोण की फिल्म छपाक के साथ हुआ था। यही वजह रही दोस्तों कि इस फिल्म का जो पहले दिन का कलेक्शन था वो तो थोड़ा कम रहा, लेकिन अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग फर्स्ट वीकेंड के कलेक्शंस की, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन इंडियन Box Office पर काफी शानदार ग्रोथ दिखाई थी और कमाए थे लगभग 25 करोड़ रुपए। वहीं अपने तीसरे दिन दोस्तों इस फिल्म ने लगभग 27 करोड़ से ज्यादा की कमाई करके बासठ करोड़ रुपए का वीकेंड हासिल किया था। बात की जाए दोस्तों अगर इस फिल्म के अभी तक के टोटल Box Office की, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में लगभग 118 करोड़ इक्यानवे लाख रुपए कमाए। अपने शुरुआती 22 दिनों में ये फिल्म इंडियन Box Office पर 250 करोड़ का आंकड़ा पार करने में सफल रही और सुपरस्टार Ajay Devgn के कैरियर की हाईएस्ट ग्रोसर फिल्म बनी। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग अभी तक के टोटल की, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने छठे हफ्ते में इंडियन Box Office पर कमाए थे लगभग 6 करोड़ रुपए। सातवें हफ्ते में इस फिल्म ने कमाए लगभग 4 करोड़ रुपए। वहीं अपने आठवें हफ्ते में इस फिल्म ने कमाए 2 करोड़ रुपए। इस तरह से दोस्तों ये फिल्म कबीर सिंह के हाईएस्ट ग्रोसर कलेक्शन को पीछे कर चुकी थी और बॉलीवुड इतिहास की ग्यारहवीं सबसे बड़ी फिल्म बन चुकी थी। दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल Box Office Collection है वो दो करोड़ रुपए का हो चुका था। नौवें हफ्ते में भी दोस्तों इस फिल्म ने काफी अच्छी कमाई की और लगभग 50 स्क्रीन पर लगने के बावजूद भी इस फिल्म ने अपने नौवें शुक्रवार को कमाए लगभग 20 लाख रुपए। नौवें शनिवार को भी दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो लगभग सेम ही रहे और इस फिल्म ने कमाए लगभग 25 लाख रुपए। वहीं आज दोस्तों ये फिल्म अपने नौवें रविवार को इंडियन Box Office पर लगभग 40 लाख रुपए कमा रही है। इस तरह से इस फिल्म का टोटल कलेक्शन हो चुका होगा लगभग दो सौ बयासी करोड़ सत्तर लाख रुपए का। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग वर्ल्ड वाइड Box Office की, तो दोस्तों वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म तीन सौ अड़सठ करोड़ की कमाई के साथ एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बन चुकी है। दोस्तों अगर इन दोनों ही फिल्मों का कंपैरिजन किया जाए तो सुपरस्टार Ajay Devgn की इस फिल्म की आज की जो ऑक्यूपेंसी है वो बागी की ऑक्यूपेंसी के बराबर ही है। आपको दोस्तों इन दोनों ही फिल्मों में कौन सी फिल्म ज्यादा पसंद आई, आप हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।